एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे dealing with depression and academic stress. Although ये टॉपिक बहुत वास्ट है और उस पर बहुत सारी चीज़ें हैं जो डिस्कस हो सकती हैं, बट फॉर now जो आपका गाइडिंग एंड Counselling में जितना रेलेवेंट टॉपिक है उसको हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, देखो Depression और Academic Stress जो है ना, दोनों के साथ डील करना बहुत चैलेंजिंग हो सकता है। एंड, uh, इसमें से जो Depression है ये तो एक ऐसी चीज़ है जिसके लिए you need to take care of the, मतलब आपको मेडिसिन या फिर एक प्रॉपर एक you know जो साइकोलॉजिस्ट है जो इस चीज़ को समझता हो उसको दिखाने की ज़रूरत होती है, because ये काफ़ी हार्मफुल हो सकता है। लेकिन जब आप इस चीज़ के लिए Guidance and Counselling लेते हो तो आप इन इश्यूज़ को मैनेज कर सकते हो। ठीक है, तो अभी हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कुछ स्ट्रैटेजीज जिससे आप deal, you know, you can deal with Depression and Academic Stress. Academic stress सबको पता है पढ़ाई के चक्कर में हो जाता है। इनफैक्ट अगर आपका एग्जाम आज है तो आपको आज भी स्ट्रेस हो रहा होगा और मे बी कुछ बच्चे ये वीडियो सिर्फ उस स्ट्रेस के चक्कर में देख रहे होंगे कि फटाफट वो टॉपिक हो जाए, राइट। सो now क्या-क्या तरीके हैं जिससे आप डील कर सकते हो। देखो ये बात हमेशा याद रखनी है, जब आपको बहुत लो फील हो रहा है and if you are feeling that बहुत दिन हो गए एंड आपकी वो फीलिंग चेंज नहीं हो रही है, you are feeling depressed, आपको नेगेटिव थॉट्स आ रहे हैं, तो आपको एक काउंसलर, थेरेपिस्ट या फिर मेंटल हेल्थ प्रोफेशनल से बात करनी चाहिए, because आगे जाके ये बहुत हार्मफुल हो सकता है। और वो जो पर्सन होते हैं ना, जो काउंसलर्स होते हैं, थेरेपिस्ट होते हैं, हेल्थ प्रोफेशनल होते हैं, वो आपको नेसेसरी सपोर्ट प्रोवाइड कर सकते हैं जो आपको चाहिए। ये नहीं कि आपने दोस्त को बोला, केवल दोस्त ने बोला कोई बात नहीं यार ठीक हो जाएगा, वो चीज़ कई बार यहाँ पे काम नहीं करती है। ठीक है, तो आपको एक प्रॉपर काउंसलर, थेरेपिस्ट या मेडिकल हेल्थ प्रोफेशनल की ज़रूरत पड़ती है जिनकी आप गाइडेंस या Counselling लो। इससे आपको ना एग्जैक्टली कई बार अपना जो कॉज है Depression का या जो स्ट्रेस का वो पता चलता है। कई बार हमें ही नहीं पता होता, हम किसी चीज़ को लेके इतने स्ट्रेस्ड आउट होते हैं अनटिल अनलेस कोई और पॉइंट आउट ना करे हमें, you know जज करके अच्छे से हमें समझ के, तब तक हमें पता ही नहीं चलता। So such things are important कि सबसे पहली बात तो reach out for the sports, sorry support. और आप लोग ना, uh, मतलब ऐसा कभी भी कुछ होता है तो पेरेंट्स कई बार होता है कि बच्चे सोचते हैं कि नहीं बताना नहीं है, बट ट्राई ऐसा कोई पर्सन जिसको आप ट्रस्ट करते हो, जो आपको पता है आपके लिए कभी गलत नहीं सोचेगा, you can always approach them. ठीक है, फिर आता है प्रैक्टिस सेल्फ केयर। देखो एक चीज़ है ये कि आप जब भी स्ट्रेस में होते हो या फिर आप you know कोई और इतनी बड़ी मतलब इस, इस बारे में तो बहुत ही वास्ट टॉपिक है, मैं बहुत डिटेल में टॉपिक बात नहीं कर पाऊंगी, बट जब आप स्ट्रेस में होते हो ना तो आपका फिजिकल और मेंटल वेलबींग दोनों डिस्ट्रॉय होने लगता है। तो सबसे पहली चीज़ है कि आप अपने फिजिकल और मेंटल हेल्थ का ध्यान रखो। कैसे करोगे? आप ऐसी एक्टिविटीज़ में एंगेज करोगे जो आपको जॉय और रिलैक्सेशन लाएगा, यानी जिससे आपको अच्छा लगेगा, जैसे कि एक्सरसाइज, हॉबीज़, अपना टाइम जिनको आप पसंद करते हो ऐसे लोगों के साथ you know spend करना जो बहुत पॉजिटिविटी देते हैं आपको, प्रैक्टिसिंग माइंडफुलनेस, ऐसे मेडिटेशन होता है, योगा होता है, एक्सरसाइज, ये सब चीज़ें ना आपकी बॉडी को अच्छा करती हैं, तो you can do that. And आपको ये ध्यान रखना चाहिए कि अगर स्ट्रेस है तो ऐसा नहीं कि पढ़ने के चक्कर में सोए ही नहीं, एक आध दिन हो गया कोई बात नहीं, बट लॉन्ग टर्म में it should not affect your sleep cycle. And आपको प्रॉपर एक बैलेंस डाइट लेनी है जिसमें सारे न्यूट्रिएंट्स आप लोगे एंड ड्रग यूज़ से बचना है, क्योंकि ऐसे टाइम पे you know कई बार आपने देखा होगा सीरीज ऐसे बहुत सारी बनी हुई जिसमें कहते हैं ये पढ़, ये खा ले, इससे तेरे एग्जाम बहुत अच्छे हो जाएंगे। ये सब कुछ नहीं होता है, पहले से पढ़ लोगे तो सब ठीक होगा, ठीक है। So second is practice self care. Then third है सेट रियलिस्टिक गोल। मैं आपको एक सिंपल सी चीज़ बताती हूँ। आपने एक ऐसा गोल सेट किया जो बहुत डिफिकल्ट है और बहुत बड़ा है, लेकिन कहीं ना कहीं आपको डीप डाउन पता है कि वो अचीव हो ही नहीं सकता। सपोज कोई एट्थ क्लास का बच्चा सोच ले कि मैं अगले साल मेडिकल का एग्जाम क्लियर कर लूँ, मैं एग्जाम्पल दे रही हूँ, वो नहीं पॉसिबल है। कोई ट्वेल्थ का बच्चा सोचेगा तो बिल्कुल पॉसिबल है, इलेवंथ का बच्चा सोचेगा कि दो साल में करूंगा, बिल्कुल पॉसिबल है। तो रियलिस्टिक गोल सेट करिए, छोटे छोटे गोल्स से स्टार्ट करिए और अपने बड़े गोल की तरफ जाइए, ठीक है। इससे क्या होता है ना, जब आप छोटे छोटे गोल्स अचीव करते हो आपको कॉन्फिडेंस फील होता है एंड आपको ये भी लगता है कि आपने कुछ अकम्प्लिश किया है, कुछ अचीव किया है। बट कई बार हम लोग बहुत ज़्यादा अगर ऐसे अनरियलिस्टिक गोल सेट कर लेते हैं तो वो आपको कई बार you know agitation भी कर सकता है, एजिटेट कर सकता है कि अरे मेरे से तो हो ही नहीं रहा, अरे मैं तो शायद कर ही नहीं पाऊंगा। वो नेगेटिव फीलिंग ना आए, इसलिए बड़े गोल के साथ साथ छोटे छोटे गोल भी अचीव कीजिए कि बड़े गोल अगर धीरे धीरे हो भी रहे हैं तो एटलीस्ट छोटे गोल तो मैं अचीव कर पा रहा हूँ, ठीक है। आपने सोचा कि मैं ये सब्जेक्ट में टॉप करूंगा, बिल्कुल एकदम रियलिस्टिक गोल है, लेकिन अब उसके लिए क्या करना पड़ेगा, एक एक चैप्टर पढ़ना पड़ेगा ना डेली, एक एक टॉपिक पढ़ना पड़ेगा, तभी तो आप उसमें you know करोगे। सीधे ये तो नहीं होगा कि थर्टी डेज बाद डायरेक्ट आप टॉप कर लोगे। तो ये इसका पॉइंट है कि इससे आपका ना स्ट्रेस बहुत कम होता है जब आप रियलिस्टिक गोल सेट करते हो। एक चीज़ जो आधी चीज़ों को वैसे ही सॉर्ट कर सकती है, that is your time management and organisation. अगर आप एक शेड्यूल बनाते हैं या शेड्यूल नहीं भी बनाते हैं, आप प्लानर यूज़ करके आप अपने टाइम को अच्छे से इफेक्टिवली यूज़ कर रहे हैं, आपको पता है कि आप अपना टाइम सही जगह लगा रहे हैं। आपके पास ऑप्शन थे दो घंटे मूवी देखने का, दो घंटे पढ़ने का, आपने प्रायोरिटाइज किया कि नहीं मुझे पढ़ना है, आपने उस टाइम में पढ़ाई करी, उसके बाद आपने आधा घंटा रिलैक्स किया। ये सब चीज़ें ना आपके स्ट्रेस को ऑटोमेटिकली कम कर देती हैं एंड आप ऑर्गेनाइज्ड रहते हो। Obviously it helps to reduce the stress. देखिए, अगर आपको लग रहा है कि बहुत एकेडमिक वर्कलोड हो रहा है या आप बहुत परेशान हो लेकिन आप बता नहीं पा रहे हो, पेरेंट्स को नहीं बता पा रहे हो, सपोज पहली बात तो सबसे पहले पेरेंट्स को ही कॉन्टैक्ट करना चाहिए ऐसे में, नहीं तो you can always talk to your teachers, your professors या फिर कोई और टीचर हो, ये नहीं कि सब्जेक्ट टीचर। अगर आपको लगता है कि कोई आपके school में ऐसा टीचर है जिनसे आप ये चीज़ डिस्कस कर सकते हो, you can always go to them, ठीक है। टीचर्स ऐसा नहीं होता, हमें ऐसा लगता है, बट बहुत सारे टीचर्स बहुत हेल्पिंग होते हैं, मतलब लाइक वो बहुत ज़्यादा आपको समझ सकते हैं, तो आप उनको अप्रोच कर सकते हो कि सर मुझे ये इशू आ रहा है, मैं कैसे मैनेज करूँ, ठीक है। एंड यस, कई बार वो आपको एडिशनल रिसोर्सेज भी प्रोवाइड कर सकते हैं कि बेटा ये पढ़ लो, ये बुक रेफर कर लो, स्टडी टिप्स दे सकते हैं, या फिर वो आपको और अप्रोचेस बता सकते हैं जिससे आप एकेडमिकली अच्छा करो, ठीक है। एक सपोर्ट नेटवर्क बनाना ज़रूरी है। नहीं, what does that mean? देखिए, अगर आपके आसपास सिर्फ नेगेटिव लोग हो, इमेजिन the situation जो आपको कह रहे हैं कि कुछ होगा, तू तो फेल हो जाएगा, तू तो कुछ नहीं कर पाएगा। तो कहीं ना कहीं आपका मन भी ऐसा हो जाएगा कि हाँ शायद मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ। बट इसका अपोजिट कर देते हैं, आपके साथ ऐसे दोस्त हैं जो बहुत अच्छे से थॉटफुली टाइम स्पेंड करते हैं और आपको बहुत एनकरेज करते हैं। आपके पेरेंट्स हो गए, आपकी फैमिली हो गई, they are always encouraging you. तो जब आप अपने आसपास एक ऐसे पॉजिटिव और अंडरस्टैंडिंग इंडिविजुअल्स रहते हैं ना, तो आपका ऑटोमेटिकली जो you know एक सपोर्ट नेटवर्क है वो बहुत अच्छा हो जाता है। तो आपका friends, family member, support groups, ये सब क्या करते हैं, अपने खुद के एक्सपीरियंसेस you know share करके आपको एनकरेज कर सकते हैं। स्ट्रेस रिडक्शन टेक्निक्स अप्लाई कीजिए, जैसे कि अगर किसी को स्ट्रेस है तो एक्चुअली लोग इसमें ना डीप ब्रीथिंग एक्सरसाइज करते हैं, तो इससे उनका, आई एम नॉट सेइंग कि उससे Depression खत्म हो जाता है, बट इससे बहुत फ़र्क पड़ता है मेंटल हेल्थ पे। आप डीप ब्रीथिंग एक्सरसाइज कीजिए, योगा कीजिए, मसल रिलैक्सेशन कीजिए। इस टेक्निक से ना आप अपनी जो एनजाइटी है उसको बहुत हद तक कम कर सकते हैं। This technique can help you relax and reduce the anxiety, ठीक है। फिर है चैलेंज नेगेटिव थॉट्स। देखिए Depression में क्या होता है ना, नेगेटिव थिंकिंग पैटर्न्स आते हैं। जब कोई पर्सन Depression में होता है उसको हमेशा नेगेटिव थिंकिंग पैटर्न्स आते हैं, उसको लगता है कि आ, मतलब it's a numb feeling basically. So ऐसे में आपको क्या करना है ना, जब आप किसी काउंसलर को अप्रोच करोगे तो वो आपको बताएँगे कि अगर ऐसे नेगेटिव थॉट्स आ रहे हैं तो क्या करो, उन नेगेटिव थॉट्स की जगह पॉजिटिव थॉट्स लेके आओ। एंड इन सब के लिए कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी यूज़ होती है जो हेल्पफुल हो सकती है, ठीक है। ये बहुत डिटेल में जब आप, वैसे तो पढ़ाया जाता है B.Ed में भी बट और M.Ed में भी पढ़ाया जाता है, बट स्टिल जब आप थोड़ा सा और हाई लेवल पे अगर जाएँगे या किसी भी ऐसी स्ट्रीम से you know डील करते हैं तब आपको ये सब पढ़ाया जाएगा। अच्छा, एक और चीज़ है, अगर इस सबसे नहीं काम बन रहा है, और एक्चुअली ये होता है कई बार, because Depression का रीज़न सिर्फ ये नहीं होता कि परेशान हैं, Depression के बहुत सारे क्लिनिकल रीजंस भी होते हैं। Suppose if there is some hormone which is not releasing properly, it can cause Depression. So मतलब कुछ केमिकल्स होते हैं जिससे हो सकता है। तो आपको क्या करना है ना, मेडिकल लेने में कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। इट्स नॉट अ टैबू कि इसको इग्नोर कर दो कि कोई अगर मैंने Depression की दवाई ले ली, किसी को कंसल्ट कर लिया तो पागल समझेंगे। नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, जस्ट अ बॉडी, आपकी बॉडी में भी तो कुछ ना कुछ चलता रहता है ना, तो ये चीज़ें भी मेंटली चलती रहती हैं। तो मेडिकेशन आपको प्रिस्क्राइब करी जा सकती है and it can really help you. लेकिन ऑब्वियसली जो आपको मेडिसिन बता रहे हैं वो एकदम ऑथेंटिक हो, कोई कोई एक्ट ना हो, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है उन्हें एक्चुअली पता हो कि वो क्या कर रहे हैं। सो, ये तब हो सकता है जब आप बहुत सीवियर Depression में या इनफैक्ट आपको लग रहा है कि आप नहीं हैंडल कर पा रहे हो चीज़ों को, तब आप बिल्कुल कंसल्ट कर सकते हो, ठीक है। सो ये आपका एक ऑप्शन हुआ। Now this was the whole topic of dealing with Depression in academic stress. देखिए इसमें बहुत सारे पॉइंट्स हो सकते हैं, बट अगर आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से लिखना है, एक अच्छा सा माइंड मैप बनाइए पेपर में, ये सारे पॉइंट्स लिखिए और इसमें आप एक्स्ट्रा एड ऑन कर सकते हैं अपनी तरफ से। वैसे तो अगर आप इन पॉइंट्स को भी कवर करेंगे it's more than sufficient for the exam, but still if you want to add something आप अपने पॉइंट्स भी ऐड कर सकते हैं। नाउ अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा, playlist ज़रूर चेक कीजिएगा, सारी वीडियोज़ वहाँ पे फ्रीली अवेलेबल हैं। मोस्टली कोशिश कर रही हूँ मैं कि सारे टॉपिक कवर करती जाऊँ।
एंड अगर कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा। मेरी किसी भी वीडियो से आपको एग्जाम टाइम या कभी भी बेनिफिट हो रहा है तो there is a, uh, link in the description box that is buy me a book. वो यूज़ करके you can actually buy me a book by paying, and it is up to you how much you want to pay, it's completely up to you. And अगर आपको कोई चीज़ नहीं समझ आई, if you want any, you know, if you want my help, just comment below. मैं कोशिश करूँगी कि मैं हेल्प करूँ। मैं ये स-, इनफैक्ट ये सब्जेक्ट में किसी बच्चे का पेपर है तो वो लोग मुझे कमेंट कर रहे हैं, इसलिए मैं इसके फटाफट सारे टॉपिक्स कवर कर रही हूँ। एंड I hope, uh, कि हम अगली वीडियो में मिलते हैं। Thank you so much, have a nice day.